गुड मॉर्निंग सभी को, नमस्ते, कैसे हैं आप? फिर से स्वागत है आपका मेरे ब्लॉग में। तो यहाँ पर मैंने जितना खाना मुझे टिफ़िन में रखना था उतना खाना मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। मैंने बनाई है बेसन गट्टे की सब्ज़ी और मल्टीग्रेन आटे की रोटियाँ और साथ में टिफ़िन में पैक कर रही हूँ मैं मसाला छाछ, क्योंकि आज मैं जल्दी में थी तो मैं जल्दी जल्दी में जो मैंने सवेरे खाना बनाया था उसे मैं सूट नहीं कर पाई। तो मैं बाकी का खाना जो बाद में बनाऊँगी आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। तो मैं जल्दी से बैग में भी टिफ़िन को जमा देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने टिफ़िन को बैग में रख दिया है और साथ में भर दिए मैंने पानी की बोतल और रख दिया है एक कप दूध। इस काम में मुझे सात बज गए और मैं आ गई हूँ छत पे। आज मुझे जौ के धूप लगानी है और साफ़ करना है, क्योंकि जौ को हम मल्टीग्रेन आटे में मिलाते हैं। तो जल्दी से मुझे इन्हें छानना है। बीस किलो जो लाते हैं हम मल्टीग्रेन आटे में मिलाने के लिए, जो कि साल भर के लिए पर्याप्त होते हैं। और जब भी हम आटा पीसते हैं तो उन्हें गेहूँ के साथ मिक्स कर लेते हैं, जिससे क्या होता है कि मल्टीग्रेन आटा तैयार हो जाता है। और भी बहुत सारी चीज़ें हम गेहूँ के साथ मिलाते हैं। तो मैं इन्हें अच्छे से यहाँ पर छान के और साफ़ कर लूँगी और साफ़ करने के बाद इनके धूप लगा लेंगे, जिससे क्या होगा कि ये ख़राब नहीं होंगे और इन्हें एयर टाइट डिब्बे में भर लेंगे। तो यहाँ पर मैं भगोने में, तगारी में इनको रख दूँगी और चार पाँच घंटे की धूप लगा लेंगे, जिससे क्या होगा कि बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे साल भर तक। और बीच बीच में हमें इन्हें देखना भी है, कबूतरों का भी ध्यान रखना है, वरना क्या होगा कि कबूतर इन्हें बिखेर देते हैं और खा भी जाते हैं। अब ये सब सब काम निपटा के छत पर से मैं आ गई हूँ नीचे। तो सबसे पहले मैंने मटकी भर ली भर ली है और देखिए मेरी रसोई बिल्कुल कैसी फैली हुई है। तो अब मैंने फिर से खाना बनाना शुरू कर दिया है कि क्योंकि जिसने खाना नहीं खाया उनके लिए खाना बनाना है। और मेरे है आज मंडे का उपवास, तो मैं खाना नहीं खाऊंगी, मैं सिर्फ उपवास करती हूँ। तो उसमें मैं फलाहार लेती हूँ या फिर कभी-कभी खिचड़ी या सावा भी बना लेती हूँ। तो मैं यदि कुछ बनाऊँगी तो आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। और अभी तो इतनी गर्मी हो रही है कि रसोई में आने का तो सभी का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। यदि हम एक ही बार में खाना बना लेते हैं तो हम बहुत जल्दी निमट जाते हैं, लेकिन हमें दो तीन बार में खाना बनाना होता है तो थोड़ा टाइम लगता है। लेकिन जैसे जैसे सभी खाना खाते हैं वैसे वैसे गरम गरम खाना बनाओ तो अच्छा रहता है, सभी को गर्म खाना मिल जाता है। और अभी तो स्कूलों की छुट्टियां भी चल रही। तो ये देखें मैं थाली लगा लेती हूँ, गर्मा गर्म फूली फूली रोटी।
और छाछ तो मैंने सवेरे ही एक साथ ही बनाकर रख ली थी, तो मुझे बार बार छाछ नहीं बनानी पड़ेगी। छाछ को बनाकर मैंने फ्रिज में रख दिया था। मैं यहाँ पर एक गिलास छाछ रख दूँगी और ये देखिए हमारी सिंपल सी थाली तैयार है। अब मैं बाकी की रोटियाँ भी बना लूँगी जल्दी जल्दी से। और आज मैं खाना नहीं खाऊँगी, मुझे उपवास ही करना है, मैंने आपको पहले भी बताया है। अभी देखिए यहाँ पर खाना बन चुका है, तो मैं गैस को और इस किचन पट्टी को साफ़ कर देती हूँ। और अभी गर्मी का मौसम है, तो यदि हम गैस को थोड़ी देर भी ऐसे फैला हुआ या फिर किचन पट्टी को फैला हुआ छोड़ देते हैं तो क्या होता है कि चींटें आ जाती है। और ये देखिए मेरा दूध भी रखा हुआ है, मैंने अभी तक भी नहीं पिया। मैंने सोचा पहले मैं पौधे में पानी डाल देती हूँ। मुझे अचानक से याद आया, यदि हम एक टाइम भी पौधे में पानी देना भूल जाते हैं तो क्या होता है कि पौधे बिल्कुल मुरझा जाते हैं। और अभी तो शाम सवेरे दो बार पौधों में पानी देना होता है, फिर भी पौधे मुरझा जाते हैं। तो मैं जल्दी से छत पे आ गई और मैं पौधे में पानी डालने लगी हूँ और मैं धीरे धीरे पौधे में पानी डाल देती हूँ। यदि हम जल्दी जल्दी पानी पानी डालते हैं तो पौधे में से मिट्टी बाहर आ जाती है। और यहाँ देखिए ये जो भी सूख रहे हैं तो मैं इनको भी अलट पलट कर देती हूँ, जिससे क्या होगा कि जल्दी से इनमें धूप लग जाएगी। अब मैं आ गई हूँ नीचे। अब मैंने सोचा मैं दूध पी लेती हूँ, क्योंकि बार बार मैं फिर भूल जाती हूँ, फिर काम में लग जाती हूँ। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपके साथ भी यही होता है क्या। अब मैं आ गई हूँ किचन में, मुझे करने हैं बर्तन साफ़, क्योंकि यदि बर्तन साफ़ नहीं करते हैं, हम थोड़ी देर बैठ जाते हैं तो हमें आलस आने लग जाते हैं। तो मैंने सोचा मैं पहले बर्तन साफ़ करके ही बाद का काम करूँगी। जल्दी जल्दी से मैं बर्तन साफ़ कर लेती हूँ। थोड़े से बर्तन इकट्ठे होते ही मैं साफ़ कर लेती हूँ, लेकिन आज मुझे टाइम नहीं मिला था, तो आज सवेरे चाय और दूध के बर्तन भी इकट्ठे हो गए और खाने के बर्तन भी इकट्ठे हो गए, तो बहुत सारे बर्तन इकट्ठे हो गए थे, तो मुझे बहुत सारा टाइम लगा। और साथ के साथ मैं सिंक को भी साफ़ कर लेती हूँ। तो मैं यहाँ पर ये प्रिल से सिंक को साफ़ करती हूँ तो ये अच्छे से चमक जाती है। और आज अभी तक भी मैंने पोछा नहीं लगाया। पहले मैं सिंक और किचन को अच्छे से साफ़ करके उसके बाद पोछा लगाऊंगी। और यदि आपको मेरा ये छोटा सा व्लॉग पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरा ये व्लॉग कैसा लगा। और इसी काम को करते करते मुझे बज गए हैं लगभग ग्यारह बज गए हैं। आज तो मैं फिर भी थोड़ी सी जल्दी से निमट गए, मुझे बाकी के काम भी करने हैं, अपना वीडियो भी एडिट करना है और वॉइस ओवर भी करना है। अब मैं सबसे लास्ट में लगा दूंगी पोछे, जिससे क्या होगा कि घर बिल्कुल अच्छे से क्लीन रहेगा।